हाई फ्रेंड्स वेलकाम बैक टू माई चनल ब्यूट्रेश्मी और मैं हूँ रेश्मी तो आज मैं आपके साथ हैवेल्स HD 3225 आइकॉनिक कुल शॉट फोल्डेविल हैर ड्रायर का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ पैकेजिंग आप देख सकते है मैंने इसको नायका से पार्चेस किया है इसका प्राइस है 2,995 रुपीज आफ्टर डिस्काउंट मुझे देना पड़ा 2,396 रुपीज बाइदा वे दूरेंग शेल टाइम इसका प्राइस आपस और डाउन्स होते रहते है इस ड्रायर का का है पिंक इसका रेटेट पावर है 1800 वाट फोर प्रोफेशनल ड्राइंग 2 यर्स गारंटी है वोल्टेज है 220-240 वोल्ट AC इस बॉक्स के उपर प्रोडक्ट का सारी प्रोस स्पेशलिटी लिखा है आप लोग देख सकते है इस बॉक्स के अंदर एक हैर ड्रायर एक नॉजल इंस्ट्रक्शन मैनुवल दिया हुआ है ये है इसका मैनुवल प्लस गारंटी कार्ड इसके अंदर हाई क्वालिटी आइरन शीठ है तो एवाइट ओवर हीटिंग ऑफ बॉड़ी और ये हैर ड्रायर इसली फोल्ड हो जाते है इसली बेंट होने के वेज़े से इसको स्टो हीट सेटिंग के साथ आता है, cold, warm and hot. सिजन के हिसाब से मैं इसको सिटिंग कर लेती हूँ सर्दी के मौसम में वार्म और हॉट यूज करती हूँ और भैंकर गर्मी में कुलशट यूज करती हूँ और ये ड्रायर बहुत अच्छे से बालो को ड्राइ करता है और इसमें 1.6 मिटर लॉंग पावर कॉर्ड है सो यूज करने कमफर्टेबल है इसका नॉजल दिरेक्शनल विंट प्रोवाइट करता है फोर रैपिद ड्राइंग विच इस अ प्लास पॉइंट अल्सो और इसके अंदर सेंट्रिफुगल 6 लिफ फैन है जो आपको एरफ्लो देने के साथ साथ नॉज रिदक्शन भी करता है मैं अब इसको चला के इसका नॉज का लेगल आपको सुवाटी हूँ इस ड्राइर में आइकोनिक क्यार का फीचर दिया हुआ है इसके वज़े से हैर फ्रीज फ्री एंद हेल्दी शाइनी रहेंगे टावल राइड हैर के उपर सिरा में अपलाई कीजिए देन इस ड्राइर की मदद से बालो को ड्राइ कर लिजिए मैं इसको पास्ट टेन मांथ से यूज कर रही हूँ प्रोज तो मैंने बता ही दिया अब कॉन्स बताती हूँ नामबर वन अब बिठेवी तु ट्राइवे नामबर टू पूल बटन डाजन्ट किफ कूल एर इट गिवस मे नॉर्मल टेमपरेचर एर ये आपके हैर को बिलकुल डेमेज नहीं करेगा आप इसको प्रोफेशनली और एट होम यूज कर सकते है इससे अच्छे से ब्लो ड्राइ हो जाता है अगर आप बालो को स्टाइलिंग करना चाहते है तो इससे कर सकते है अगर आप एक अच्छा सा क्वीक ड्राइ कर देना वाला हैर ड्राइ ढून रहे है तो इसको ले सकते है हैर ड्राइ होने के साथ साथ बालो को एक अच्छा सा शाइन मिल जाता है हैर फ्रीज फ्रीव दिखता है अगर डेमेज भी नहीं होते है